केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा संसद में किया गया बजट काफी महत्वपूर्ण और देश हित में लिया गया है, जिसका फायदा जरूर देशवासियों को होगा। ऐसी जानकारी एनवीसीसी के पूर्व अध्यक्ष बीसी भरतिया इन्होंने दी है। इस मौके पर शहर के व्यापारी बड़ी संख्या में मौजूद थे। केंद्रीय बजट 2021 बस अब चंद घंटे दूर है। इस वर्ष बाजार में तेजी से हो रहे बदलाव के साथ बजट अधिक महत्वपूर्ण हो गया है। वैसे भी कोरोना से प्रभावित अर्थव्यवस्था में लोगों को बूस्टर डोज का इंतजार है। इस बीच सरकार को अपना राजस्व लक्ष्य पूरा करने के लिए काफी कवायद करनी होगी। इस वजह से इस बात का महत्व बढ़ जाता है कि डायनामिक्स किस तरह बदल रहे हैं और इस वर्ष के आम बजट से आम नागरिक क्या उम्मीद कर रहा है। सरकार अपने राजस्व को बढ़ाने के लिए अतिरिक्त उपकर या अधिभार सेस एंड सरचार्ज लगा सकती है। इस साल भी कोविड 19 के कारण काफी खर्च होने वाला है। कोविड 19 टीकाकरण कार्यक्रम के लिए रूपरेखा बनाई जाएगी तो यह सरचार्ज बढ़ सकता है या इस वर्ष के बजट में एक कोविड सेस शामिल हो सकता है। इस तरह के उपकर और अधिभार एक निश्चित सीमा से ऊपर कमाने वाले लोगों को टारगेट करेंगे। यदि इस तरह के सेस आते हैं तो वह वर्ष से दो वर्ष तक वसूले जा सकते हैं।
संसद में केंद्रीय वित्त मंत्री एन सीतारामन इनकी ओर से एक बजट पेश किया जा रहा है। उस बजट को लेकर आखिरकार शहर की जनता क्या चाहती है, ये जानने के लिए बीसीएन की टीम यहाँ पर पहुंची है। इस समय में हमारे साथ में एनवीसीसी के पूर्व अध्यक्ष बीसी भरतिया साहब है, उनसे जानना चाहेंगे। भरतिया साहब, जिस प्रकार से वित्त मंत्री जो बजट पेश कर रही है, क्या क्या लगता है आपको?
ये देखिए, इस बार का बजट जो है ये पूरा मूलभूत सुविधाएं हर क्षेत्र की कैसे विकसित हो उसके ऊपर दिया गया है। पूंजी खर्च केंद्र सरकार ज़बरदस्त कर रही है, इसका असर आने वाले समय में बहुत अच्छा होगा। और nagpur में मेट्रो का फेज़ टू का भी परमिशन दे दिया है, तो एक mass public movement, mass public movement हमारा होगा, ये भी बहुत अच्छी बात है। बैंकों का जो डिपॉजिट, बैंक जो डूब जाती थी, इंश्योरेंस एक लाख से पाँच लाख कर दिया, तो घर की महिलाएं जो है अब सुरक्षित महसूस करेगी। मुझे ऐसा लगता है कि जो अलग-अलग क्षेत्र में खर्च कर रहे हैं, शिपिंग में इतना बड़ा सोच लेके आए हैं, क्योंकि अब पूरा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार हो गया है, शिप हमारे होना चाहिए, तो उसके लिए भी काम बहुत अच्छा हो रहा है, फाइनेंस को लेके अच्छा हो रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि ये बजट हमें तीव्र गति से आगे ले जाएगा और मूलभूत सुविधाएं हमारे देश की बहुत अच्छी हो जाएगी। हेल्थ, अच्छा शहर, साफ शहर, साफ हवा, इसकी तरफ भी फोकस किया है। इसका लाभ हमें, दूरगामी लाभ बहुत अच्छा होगा। एक अच्छा बजट आज पेश किया गया।
तो आप थे बीसी भरतिया जिन्होंने बखूबी बेबा के साथ बात करते हुए ये कहा कि ये जो बजट है ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, लेकिन महज ये बजट सिर्फ कागज़ों पे नहीं होना चाहिए, बल्कि इसके ऊपर में सही मायने में अमल भी होना चाहिए। जब यह अमल होगा तब कई शहरवासियों के लिए, पूरे देशवासियों के लिए ये बजट अच्छा होगा, ऐसा कहा जा सकता है। कैमरा पर्सन माइकल के साथ संजय मीरे, INBCN news, nagpur.